अब शुलाब नेकम दोस्तों वैलकाम टू यकूब टेक्निका ट्रेक्स तो यकूब टेक्निका ट्रेक्स में खुशाम दी तो आज लेकर हैं ओपो का अब एच छेतर मडल है आप देख सकते हैं तो आज हम इसे ओपन करेंगे यह आधा दूभी पड़ी है चेक करते हैं के ओन है के नहीं है इंशालला इसको कुलते हैं अगर ओन होगा या इसी का मसला होगा हाल करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में आपको चेक करवाओं का बना हुआ इसे ओपन करता हूं अभी आप देख सकते हैं कि कितनी बूरी हाला से टूटा हुआ है मुबाइल यह देखें इसके नट काबले भी ओपन हैं बिल्कुल खुले पड़े हैं टूटने के वज़ा से हुआ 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 है यह चुछा है तो बहुत बुरी हाला से टूटा हुआ है मुबाइल यह सिम ड्रेज के अंदर लगी हुई है अभी कि हम निकालना है तो हम इसे पहले निकाल लेते हैं कि अहले बेते हैं निकालन देगा है 하 बिल्कुल न्यू मुवैल था ये बिल्कुल न्यूण अबी भी एक नट लगा हुआ इसके अंदर तो फिंगार तो इसका सही है बिलको लोग के पड़ा है वैलियम वैलियम वाली स्टेप काट गई है इसकी यहां पर आप देख सेखते हैं के यह स्टेप भी कट गई है यह वाली भी स्टेप भी कट गई है अड़ी बुरी हाला से टुटी हुई है इसकी अड़ी कैसिंग भी नू लगेगी इसकी और अब बोर्ड की हाला देखते हैं कैसे हुई पड़ी है अब ही जूम करवा कि आपको चेक करवा देता हूं तो आप दोस्त देख सकते हैं कि बिल्कुल चार्जिंग वाला जैक तो बिल्कुल ओक के पड़ा है यह वाला चिस जगा बैंटरी की स्टेप वाला वह बिल्कुल ओक के है यह देख सकते हैं आप चार्जिंग वाल स्टेप इस जगा पर लगती है यह थोड़ा सा हिसा डैमेज है और यह यहां पर लगती है वो पैनल हो गया तो पैनल वाला जो है इसा बिल्कुल डैमेज है यह चेंज करना पड़ेगा यह वाला इस्टेक्शन पैनल के लिए होता है और बोर्ड के अला तमाशालला बिल्कुल होके है ओपो एच है तर माडल है यह उसी का ही बोर्ड है अभी तो अभी फ्रेश पड़ा है यह तो अगली वीडियो में आपको यह कनेक्टर भी चेंज करके दिखाऊंगा और इसका पैनल बिल्कुल हडी केसिंग न्यू लगा के फिट करके दिखाऊंगा इंशालला यह बिल्कुल चलता हुआ है मुबाइल बैंटरी के हालाद बिल्कुल हो क्या है अब देख सकते हैं अज़ सही है अज़ सही है और बैल आइकन को भी प्रेस करें इसका अगला पार्ड नेक्ट वीडियो में होगा मुकमल उसी आफ लिए लूडंगा इसा START अप्रेस करें लुकम उसे लूड़ है त लूड़ है किपाऊने आपर काई लूड़ को अज़ धर्या है वहां वां पार्ड़ा नेक्ड़ कि टूड़ करके हैं वहां लुकमल